बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. आज हम preposaition के lecture नंबर थ्री की तरफ मूव करने लगे हैं। lecture थ्री में हम पढ़ेंगे preposition of time and place. Time and place के लिए हम जो, जो सी preposaition यूज़ करते हैं वो होती हैं in और at. in और at का इस्तेमाल आपने कैसे करना है वो आज हम आज की वीडियो में सीखेंगे। चलते हैं जी अपनी वीडियो की तरफ। जी ये आपके पास नोट्स पड़े हुए हैं। आपको पता है कि हमारे जो ये नोट्स होते हैं, मैंने पिछली वीडियो जो बनाई होती है उसके आगे ही इसको मैंने फॉरवर्ड करना होता है, उसी उसके आगे से हमने कंटिन्यू करना होता है। ऊपर वाले तो दो lecture जो गुजर गए हैं वो आपको नोट्स मिल गए हुए थे, और नेक्स्ट तीसरा lecture अब आज हम स्टार्ट करने लगे हैं। तीसरा lecture उन्हीं के नीचे से मैंने स्टार्ट किया है। ये नोट्स आपके साथ साथ कंपाइल हो रहे हैं, साथ आपको मैं पीडीएफ शेयर कर देता हूँ। आज हमने पढ़ना जी in और at. in और at को हमने इकट्ठा क्यों रखा है ये ज़रा समझ लें। In and at are relative to each other in preposition, both are used for describing time and place. In और at की preposition को हम इकट्ठा इसलिए पढ़ रहे हैं कि दोनों आपस में इनके इनका आपस में लिंक होता है, या आपस में रिलेट करते हैं। Preposition में आपस में रिलेट करते हैं। कैसे रिलेट करते हैं? दोनों टाइम और प्लेस के लिए इस्तेमाल होते हैं दोनों को। अब कुछ किस जगह पे हमने in को इस्तेमाल करना है, किस सेंटेंस में हमने at को इस्तेमाल करना है, वो आज हम इंशाल्लाह पढ़ लेंगे। Preposition फॉर टाइम, पहले हम पढ़ेंगे preposition फॉर टाइम, उसके बाद फिर हम पढ़ लेंगे preposition for place. We divide the preposition of time into two types. कितनी टाइप्स में जी? दो टाइप्स में हम इसको डिवाइड करते हैं prepostion of time को। नंबर वन क्लॉक। क्लॉक के लिए आप यूज़ करेंगे at. As you know clock deals with hours, minutes and seconds. And number two calendar. Calendar use होता है जी, कैलेंडर के लिए हम यूज़ करेंगे in. As you know calendar deals with years, months, days and dates. Days and dates को मैंने काटा हुआ है, ये आपको मैं बता देता हूँ। चलते हैं जी, ये कंसेप्ट पहले थोड़ा समझ लेते हैं, उसके बाद फिर हम इसकी एग्जांपल्स करते हैं। कंसेप्ट क्या है जी इसका? कंसेप्ट मैंने आपको बताया टाइम के लिए दो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं जी। एक है जी क्लाक आपका, ठीक है, और एक है आपका कैलेंडर, ठीक है। आप क्लाक से कौन सी इंफॉर्मेशन मिलती है? आवर्स के हवाले से, मिनट्स के हवाले से, यही होते हैं ना, तीन सुइयाँ होती हैं ना क्लाक की, और और तीसरा हैंड कौन सा होता है? सेकंड का, ठीक है जी। नेक्स्ट, अब कैलेंडर से आपको क्या कुछ मिलता है? कैलेंडर से आपको मिलता है ईयर, लिखा होता है ना उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सड़सठ, दो हज़ार एक, दो हज़ार चार, सारा क्लाक में लिखा होता है। उसके बाद होते हैं मंथ, यही होते हैं ना मंथ, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये सारे लिखे होते हैं। उसके बाद इसमें क्या लिखता है? डेज, डेज भी होते हैं, सैटरडे, संडे, मंडे, और डेट्स भी होती है वन टू थ्री फोर फाइव, जो भी डेट्स होती हैं वो उसमें हमें मिल जाती हैं जी कैलेंडर से। अब हमने देखना जी हमने इसमें preposaition किस तरह यूज़ करनी है। आप देखें जी क्लाक में फॉर एग्जांपल आपके पास आ जाते हैं I go to school dash seven o'clock, I go to School dash seven o'clock. ठीक है जी। अब इस डैश में क्या आएगा, मैंने आपको बताया, जब भी आपने क्लॉक के हवाले से कोई भी टाइम किसी सेंटेंस में आ जाएगा तो आप हमेशा यूज़ करेंगे at. ठीक है जी। अब सेवन ओ क्लाक आप कहाँ से देखते हैं, कैलेंडर से देखते हैं कि क्लॉक से देखते हैं? क्लॉक से देखते हैं ना, तो अब यहाँ पे क्या लगेगा, at. फॉर एग्जाम्पल एक और मिसाल समझ लेते हैं, I shall meet you dash two o'clock, मैं तुम्हें दो बजे मिलूंगा। अब टू ओ क्लाक दो बजे कहाँ से देखते हैं, क्लॉक से देखते हैं ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, at. जब भी आप क्लॉक को यूज़ करते हुए किसी सेंटेंस में टाइम को देखेंगे तो आप क्या यूज़ करेंगे, at. अगर आप कैलेंडर को यूज़ करेंगे तो फिर हम preposition यूज़ करेंगे जी in. इसकी मिसाल समझ लें, Pakistan, Pakistan got independence dash 1947। Pakistan ने आज़ादी कब हासिल की, उन्नीस सौ सैंतालीस में। अब उन्नीस सौ सैंतालीस क्या है जी, ईयर है ना, साल है ना, तो साल जब हम यूज़ करेंगे जो कैलेंडर से देखते हैं तो हम लगाएंगे in. ठीक होगी बात। नेक्स्ट आपने my exams are dash June, मेरे इम्तहानात कब हैं, जून में है। फॉर एग्जांपल ये आपको मिसाल समझाता हूँ। तो जून क्या है, एक मंथ है ना, तो मंथ हम कहाँ से देखते हैं, कैलेंडर से देखते हैं, तो हम क्या लगाएंगे, in. जून के लिए क्या लगाएंगे, in. तो अगर यहाँ पे लग जाए my exams are seventh of June, मेरे इम्तहानात सात जून को हैं, तो ये क्या आ गई, डेट आ गई। तो डेज एंड डेट्स के हवाले से तो मैंने आपसे पहले ये डिस्कस कर चुका हूँ। डेज और डेट्स के हवाले से तो आपको मैंने बताया भाई ऑन लगता है, पता है ना पहले लेक्चर में। अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा तो उसको ज़रूर देख लें, क्योंकि अगर आप सीक्वेंस के साथ इसको preposition को नहीं समझेंगे तो आपको कभी भी समझ नहीं आएगी। आज के इस लेक्चर में भी पहला लेक्चर मैंने बहुत ज़्यादा मर्ज करना है। अब मैं पहले लेक्चर की बहुत सी बातें इसमें यूज़ करूँगा। मैं ये समझ रहा हूँ कि आपने पहला लेक्चर देख लिया हुआ है तो फिर मैं इसको ये यूज़ कर रहा हूँ। तो ऑन आपको पता है डेज एंड डेट्स के लिए ऑन यूज़ होता है, तो हम यहाँ से डेज एंड डेट्स को काट देंगे। तो at और in के लिए, at के लिए आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स, और in के लिए ईयर्स और मंथ, साल और महीने। चलते हैं अब हम इनको एग्जाम्पल से समझते हैं, आपको मज़ीद सही समझ आ जाएगी। एग्जाम्पल क्या है जी, the class will be held dash Monday. अब मंडे क्या है, इसको ज़रा गौर करें। मंडे दिन है ना एक, तो दिन के साथ हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं ना, तो मंडे के साथ हम क्या लगा देंगे, ऑन लगा देंगे। The first Olympic Games held dash 1924। अब 1924 क्या है, 1924 तो एक साल है ना, साल है ना 1924, तो साल के साथ मैंने क्या बताया है, कैलेंडर इसमें इस्तेमाल हो रहा है, तो कैलेंडर में हम क्या लगाएंगे, in लगाएंगे। Next, my teacher said I will see you dash three o'clock. मेरे उस्ताद ने कहा, मेरे टीचर ने कहा मैं आपको तीन बजे मिलूंगा। तो तीन बजे क्या है, ये तो क्लाक की तरफ नहीं हम जा रहे, घड़ी पे देख रहे हैं ना, तो थ्री ओ क्लाक के साथ क्या लगेगा, at लगेगा। Next, I started to prepare for my exam dash August. मैंने अपने इम्तहानात की तैयारी अगस्त में स्टार्ट की। अब अगस्त क्या है, महीना है ना, तो महीना हम कहाँ से देखते हैं, कैलेंडर से, तो कैलेंडर पे क्या लगेगा, in. The school will remain close Saturday. अब सैटरडे क्या है, सैटरडे तो दिन आ गया, तो दिन के साथ आपको पता है दिन और तारीख, डेज एंड डेट के साथ आपने पहले याद किया हुआ है ऑन लगाना है, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, ऑन लगाएंगे। The match will be started dash two thirty P M. Match ढाई बजे स्टार्ट होगा, तो दो बज के तीस मिनट। तो ये कहाँ से आप देखते हैं, कैलेंडर से देखते हैं कि क्लॉक से देखते हैं, घड़ी से देखेंगे ना, क्लॉक से देखेंगे तो हम क्या लगाएंगे, at लगाएंगे। My father is going to come dash third June. मेरे वालिद साहब कब आ रहे हैं, तीन जून को आ रहे हैं। अब ये तीन जून क्या है, ये तो डेट बन गई है ना, तारीख बन गई है, तो तारीख पे हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं ना, डेज एंड डेट्स के लिए ऑन लगाते हैं, ईयर्स एंड मंथ के लिए, के लिए in लगाते हैं, आवर्स मिनट्स और सेकंड्स के लिए हम क्या लगाते हैं, at लगाते हैं। ये आप याद रखना है आपने। तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, ऑन लग जाएगा। Suzuki launch new car 2003, 2003 में सुजुकी वालों ने नई कार लॉन्च की थी। अब 2003 क्या है, एक साल है ना, तो साल के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अभी आपको मैंने बताया है कैलेंडर है ना, तो हम क्या लगाएंगे, in लगाएंगे। I think आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट टाइम मूव करते हैं जी preposition of place की तरफ। Preposition of place क्या होती है, तो preposition of place पे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। नेक्स्ट जी, preposition of place. Preposition of place क्या जी, किसी भी जगह को जाहिर करने के लिए, किसी भी जगह को जब हम सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो उसके साथ हम preposition कैसे लगाते हैं। There are three types of places, जगहों की तीन इकसाम है, प्लेसेस की तीन इकसाम है। डिपेंडेंट, डिपेंडेंट के साथ हमेशा at लगता है। ओपन प्लेस, ओपन प्लेस के साथ भी हमेशा at लगता है। क्लोज प्लेस, क्लोज प्लेस के साथ भी हमेशा in लगता है। अब आपको ये नहीं समझ आ रही होगी कि डिपेंडेंट प्लेस कौन सी होती है, ओपन प्लेस कौन सी होती है और क्लोज प्लेस कौन सी होती है। ये मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। जब तक आपको ये कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आप ये preposition यूज़ नहीं कर सकेंगे। तो चलते हैं जी अपने वाइट बोर्ड की तरफ। मैं आपको बता देता हूँ डिपेंडेंट, ओपन और क्लोज प्लेस कौन सी होती है। पहले हमने वाइट बोर्ड थोड़ा सा क्लियर कर लें जी। ये हमारा वाइट बोर्ड क्लियर हो गया। अभी मैंने आपको बताया प्लेसेस होती हैं तीन तरह की। नंबर वन कौन सी थी, डिपेंडेंट।
नंबर टू थी हमारे पास ओपन, नंबर थ्री जी क्लोज्ड। यहाँ से आप समझ लें डिपेंडेंट प्लेस कौन सी होती है, डिपेंडेंट प्लेस कौन सी होती है, ओपन प्लेस कौन सी होती है, क्लोज प्लेस कौन सी होती है, और इनके साथ फिर आपने कौन कौन सी preposition यूज़ करनी है। आप सिर्फ ये दो मिनट अपना ये कंसेप्ट क्लियर कर लें, इंशाल्लाह आपको सारी ज़िंदगी ये preposition नहीं भूलेगी। डिपेंडेंट प्लेस, डिपेंडेंट प्लेस क्या है? For example canteen in school. अब जो अब अब यहाँ पे डिपेंडेंट कौन सी है और इंडिपेंडेंट कौन सी है, कंटेन्ड कौन सी है और कंटेनर कौन सी है। ये कंटेन्ड है, कंटीन किस में है, स्कूल में है ना, क्या स्कूल कंटीन में है? आप ये ज़रा क्लियर करें, कंटीन स्कूल में होती है कि स्कूल कंटीन में होता है? कंटीन स्कूल में होती है ना, तो कंटीन जो ये डिपेंडेंट है, किस पे डिपेंड कर रही है, स्कूल पे डिपेंड कर रही है। ये कंटेन्ड है और स्कूल कंटेनर है, स्कूल के अंदर है, स्कूल रख रहा है कंटीन को, कंटीन स्कूल को नहीं रख रही, ठीक है। तो वो जगह जो किसी दूसरी जगह की मोहताज होती है वो होती है डिपेंडेंट प्लेस। अब किसी भी सेंटेंस में जब दो प्लेसेस इस्तेमाल होंगी ना इकट्ठी, तो उसमें एक डिपेंडेंट होगी और दूसरी इंडिपेंडेंट होगी। तो जो डिपेंडेंट होगी ना, जो हमारी प्लेस डिपेंडेंट प्लेस होगी, उसके साथ हमेशा आप लगाएंगे at, ये याद रखिएगा। और जो इंडिपेंडेंट होगी उसके साथ हमेशा हम लगाएंगे in, उसके साथ हम क्या लगाएंगे, in लगाएंगे। इसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। मैं पाकिस्तान के शहर गुजरांवाला में रहता हूँ। I live at Gujranwala in Pakistan. मैं आपको कॉफ़ी शॉप पे, यूनिवर्सिटी की कॉफ़ी शॉप पे मिलूँगा। I shall meet you at coffee shop in university. समझ आ गई? तो डिपेंडेंट प्लेस जो होती है उसके साथ हमेशा at लगाना है, जो इंडिपेंडेंट होती है उसके साथ हम लगाएंगे in. जब किसी सेंटेंस में दो प्लेसेस इकट्ठी यूज़ होंगी, गुजरांवाला in पाकिस्तान, तो गुजरांवाला के साथ क्या लगेगा, at लगेगा, क्योंकि गुजरांवाला पाकिस्तान में है ना, कि पाकिस्तान गुजरांवाला में है। I think आपको डिपेंडेंट की क्लियर होगी होगी। नेक्स्ट हम जब एग्जांपल्स करेंगे तो आपको मज़ीद इसकी क्लियर कट समझ आ जाएगी। आगे जी ओपन प्लेस। ओपन प्लेस क्या जी, खुली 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 जगह जी, जो चारों तरफ से बंद नहीं होती है, जो चारों तरफ से बंद नहीं होती है। फॉर एग्जांपल क्या जी, चौकीदार गेट पे खड़ा है, the watchman, the watchman stand at gate. जब भी आप ओपन जगह पे इसको अपने सेंटेंस में यूज़ करेंगे तो उसके साथ आप लगाएंगे at, हमेशा याद रखिएगा। जब ओपन प्लेस की बात हो रही होगी तब भी क्या होगी जी, ये आपके पास at आप इस्तेमाल करेंगे। बस स्टॉप है, बस स्टॉप कवर्ड होता है कि ओपन होता है? ओपन होता है ना, उसके साथ हम क्या लगाएंगे, at लगाएंगे। अभी एग्जांपल्स करते हैं, आपको समझ आ जाएगी। क्लोज्ड, क्लोज कौन सी होती है, जो चारों तरफ से बंद होती है। फॉर एग्जांपल मैं क्लासरूम में हूँ, क्लासरूम क्या है, बंद है ना, तो उसके साथ मैं क्या लगाऊंगा, in लगाऊंगा। I am in classroom, I am in classroom. ठीक है जी। मैं गाड़ी में हूँ, I am in car. तो कार बंद होती है ना कि खुली होती है? I am in car. तो चलते हैं जी अपनी एग्जाम्पल्स की तरफ। जैसे आप एग्जाम्पल करेंगे तो आपको क्लियर कट समझ आ जाएगी। Next ji, I am dash canteen in the school. अब देखें यहाँ पे डिपेंडेंट की preposition छोड़ी हुई है, इंडिपेंडेंट के साथ हमने लगाई हुई है। तो डिपेंडेंट कैंटीन डिपेंडेंट है ना, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे? at लगाएंगे। Next ji, they live dash labour hall dash Lahore. अब देखें लेबर हॉल लाहौर में है, लेबर हॉल लाहौर में है। अब वो लेबर हॉल रह रहे हैं, तो लेबर हॉल लाहौर में है, लाहौर लेबर हॉल में नहीं है। तो लेबर हॉल डिपेंडेंट हो गया, लाहौर क्या हो गया? इंडिपेंडेंट हो गया। तो they live at labour hall in Lahore. The watchman standing dash gate. अब गेट क्या है? ओपन है क्या क्लोज्ड है? तीन प्लेसेस हैं आपने याद रखनी है, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट का कॉन्सेप्ट, ओपन और क्लोज का। आप गेट देखें, गेट क्लोज ही होता है ना, इसके ऊपर छत या चार दीवारी तो नहीं ना होती। तो वॉचमैन स्टैंडिंग क्या आएगा? at आएगा कि in आएगा? ओपन के लिए at आता है, at gate. She is sitting dash the car. अब कार बंद है ना, कार उसका चारों तरफ कवर होता है ना, तो in the car आ जाएगा। Next, the buses are coming dash bus stop. अब बसें बस स्टॉप पे आ रही हैं, बस स्टॉप किसी कमरे का नाम नहीं होता, ये क्लोज नहीं होता, ये ओपन होता है। तो इसमें इस पर क्या आ जाएगा? At bus stop. We met dash coffee shop. अब कॉफ़ी शॉप, शॉप है ना, शॉप कौन सी होती है? ये ओपन है कि क्लोज्ड है? ये ओपन होती है। कॉफ़ी शॉप ये ओपन एरिया होता है, इसके हम क्या, क्या लगाएंगे? at लगाएंगे। अच्छा, at के लिए एक और कंसेप्ट भी आप थोड़ा सा याद कर लें। जब किसी स्पेसिफिक चीज़ की बात कर रहे हैं ना, किसी स्पेसिफिक प्लेस की, तो वहाँ पे भी आप at लगा देते हैं। Next ji, we shall meet dash Lahore. अब, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे? We shall meet Lahore. Lahore क्या है? बंद है कि खुला है? लाहौर सारे के ऊपर छत देखा आपने, इसकी चार दीवारी हुई है कहीं पे? नहीं ना, ओपन है ना, तो ओपन के साथ हम क्या लगाएंगे? in लगाएंगे कि at लगाएंगे? at लगाएंगे। ठीक होगी बात। Next, they are celebrating his birthday dash Murree. अब मरी क्या है? मरी ओपन है क्या क्लोज है? मरी आपने देखा चार दीवारी उसकी हुई है, उसको छत लगा होगा उसके ऊपर, ओपन है ना, तो क्या लगा देंगे? at लगा देंगे। Next ji, they are celebrating his birthday dash Kinara hotel dash Gujarat. अब जी वो उसकी बर्थडे कहाँ मना रहे हैं? किनारा होटल में। किनारा होटल कहाँ पे है? गुजरात। अब देखें फिर डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की बात आ गई। किनारा होटल गुजरात है, गुजरात किनारा होटल में नहीं है, तो डिपेंडेंट पे हम क्या लगाते हैं?
at लगाते हैं और इंडिपेंडेंट पे क्या लगाते हैं, in लगाते हैं। I think आपको समझ आ गई होगी। Next ji, we shall meet dash London UK. अब लंदन, अब अगर अब यहाँ यूके ना होता तो फिर लंदन क्या हो जाना था, ओपन प्लेस हो जानी थी। लेकिन अब क्या है, अब लंदन क्या है जी, यहाँ पे डिपेंडेंट है, और यूके क्या है जी, ओपन स्पेस है, इंडिपेंडेंट है। At London in UK. Next जी आपके पास असाइनमेंट है, I am dash college, he is sleeping dash classroom dash university, he got married dash July, she is getting married dash seventeenth of July. ये चार क्वेश्चन है, ये आपने असाइनमेंट है आपकी। अगर आपने तीनों वीडियोस मुकम्मल देख ली हैं तो फिर ये असाइनमेंट आप ईजीली कर लेंगे। असाइनमेंट ये मुकम्मल करके इसके आंसर मुझे zero three double zero three nine zero four eight two five ये मेरा नंबर है, यहाँ पे लिखा हुआ है। व्हाट्सएप के ज़रिए आपने वाया व्हाट्सएप मुझे आपने ये इसके जो आंसर हैं ये मुझे व्हाट्सएप कर दें, मैं आपको उसी टाइम ये आपके जो पीडीएफ नोट्स हैं आपको उसी टाइम मैं सेंड कर दूंगा। आपको पता है कि पहले भी हम इसी तरह ही करते हैं। ये नंबर नोट कर लें, zero three double zero three nine zero four eight two five. इस नंबर पे आपने मुझे ये जो ऊपर चार आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं असाइनमेंट के, इसके आपने मुझे क्वेश्चन इसके आंसर सेंड करने हैं और मैं आपको ये पीडीएफ नोट सेंड कर दूंगा। अपने पास ये सेव कर लीजिएगा। आपके ये ppsc, FPSC, NTS, यानी कि कोई भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाते हैं किसी एडमिशन के लिए या किसी भी जॉब के लिए, तो आपके लिए इंशाल्लाह ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। दो वीडियोज़ और बनाऊंगा इंशाल्लाह ताला, preposition को कंप्लीट कर देंगे। नेक्स्ट दो वीडियोज़ और होंगी, पांच वीडियोज़ में preposition मुकम्मल हो जाएगी। ये preposition जो आपके लिए हमेशा से मसला रही है, इंशाल्लाह ये आपकी स्ट्रेंथ बन जाएगी, वीक पॉइंट ये नहीं रहेगा। आप preposition को देख के खुश हो जाया करेंगे कि ये तो मेरे पाँच नंबर पक्के हो गए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, दूसरे लोगों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।